कार्तिक मास की पुर्णिमा इस वर्ष सुन्वार को 27 तारीक को लग रही है और कार्तिक पुर्णिमा विशेष रूप से फलगाईनी होती है माता लक्ष्मी के लिए कारतिक मास के अमावस्या में लक्षमी की पूजा दीपावली पे की जाती है और लक्षमी की आराधना जिस तरह दीपावली पे की जाती है ठीक उसी तरह पूर्णिमा के दिन भी को भी देव दिपावली कहा जाता है पूर्णिमा को भी माता लक्ष्मी को की पूजा की जाती है और उनको विशेश रूपते खीर का प्रसाद चढ़ाया जाता है खीर का पुर्णिमा के दिन जिस तरह से माता लक्षमी की पूजा होती है और साथ ही साथ मा तुलसी की पूजा भी इस दिन विशेष रुपते की जाती है कार्तिक सुक्लपक्स एकादसी से पूर्णिमा तरह माता तुलसी का विवाह का समय होता है कुछ लोग एकादसी में भी पूजा करते हैं और कुछ लोग विवाह का कारे पूर्णिमा को भी करते हैं इसलिए आज के दिन तुलसी में दीबदान करना माता तुलसी की कृपा से उस वर्ष जो उलसी में दीबदान करता है उनको रोग बाधा नहीं चताती है